हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं हरबीर सिंह, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 ऑफिशियल में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको टाइम टू टाइम हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। तो साथियों आइए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आपने थंबनेल में देख लिया होगा तो उसी टॉपिक पर आज हम बात करेंगे। और इससे पहले कल मैंने एक क्वेश्चन दिया था आप लोगों को कि खालसा पंथ की स्थापना किसने करी थी, तो साथियों गुरु गोविंद सिंह जी ने करी थी 1699 में, 1699 में गुरु गोविंद सिंह जी ने खालसा पंथ की स्थापना करी थी। तो सालू जयंत, कविता कुमारी, रुखसाना खान, अंजू कुमारी, अशोक कौशिक, कविराज तनु, इनके सबसे पहले करेक्ट आंसर आए। इसके बाद जो आज के लिए क्वेश्चन है, वायुमंडलीय दाब मापने का पैमाना कौन सा है? जो वायुमंडलीय दाब होता है उसको मापने का पैमाना कौन सा है? तो साथियों अभी हम अपना जो टॉपिक है वो स्टार्ट करते हैं। तो अभी कोर्ट के दबाव में आकर Dsssb ने अभी एक बहुत अहम फैसला लिया है, आपको बताना चाहता हूं। जैसा कि आप देखते आ रहे हैं कि Dsssb का काफी मतलब जो ढुलमुल रवैया है वो जारी रहता है। और साथियों आपको बताना चाहता हूं कि जो Physical education teacher, इसके बारे में मैंने काफी टाइम पहले एक वीडियो भी बनाई थी कि कोर्ट में मामला चला हुआ है और कोर्ट ने Dsssb को मतलब टाइम दिया था कि आप अपना जवाब दीजिए, आप अपना बचाव पक्ष रखिए। क्योंकि कंडीशन क्या थी, जैसा आप जानते हैं कि Mcd prt के अंदर भी और काफी ऐसी पोस्ट थी, सभी के अंदर कुछ ना कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जो गलत थे, लेकिन Dsssb ने वो नहीं माने, चैलेंज करने के बाद भी नहीं एक्सेप्ट करे। लेकिन Physical education teacher के अंदर 90/17 जो वैकेंसी का कोड है, इसके अंदर क्या था कि 4-5 क्वेश्चन ऐसे थे साथियों जो गलत थे। इस पर कैंडिडेट्स ने केस कर दिया। केस करने के बाद क्या हुआ, Dsssb को वो क्वेश्चन थे वो बदलने पड़े। कोर्ट ने Dsssb को फटकार लगाई कि आप ऐसा ढुलमुल रवैया क्यों अपनाते हैं, आप ऐसा क्यों करते हैं। और साथियों साफ तौर पे Result आने के बाद उसमें बदलाव किया गया है। मैं आपको बता दूं, Result आने के बाद ये सारा बदलाव किया गया है, ये एक बहुत बड़ी बात है। और जो ये फिजिकल एजुकेशन वाले जो साथी थे, एजुकेशन टीचर्स जो बन, बने अभी, तो उन सभी को दिल से कॉन्ग्रेचुलेशन जिनको मतलब मार्क्स मिले और अपनी एक जीत हुई उनकी, तो बहुत अच्छी बात है। तो साथियों ये सोचने वाली बात ये आती है, जैसे Mcd prt के अंदर भी काफी ऐसे क्वेश्चन थे, हिंदी के भी काफी ऐसे क्वेश्चन थे जो बिल्कुल सही थे। मैं आपको बताऊं, जो बिल्कुल सही थे कैंडिडेट्स के अकॉर्डिंग बिल्कुल सही सब जगह उन्होंने चेक किया, लेकिन Dsssb ने वो गलत माने। जब चैलेंज किए तो Dsssb ने क्या किया, वो गलत माने, अपने गलत आंसर उन्होंने सही माने। तो ये सोचने वाली बात है कि Dsssb ऐसा क्यों करता है। अब जो क्वेश्चन साफ तौर पे गलत है, और सबसे बड़ी बात यह है कि हजार हजार रुपए जो लेते हैं क्वेश्चन के, क्यों लेते हैं? अगर उनको कोई चीज एक्सेप्ट ही नहीं करनी तो हजार हजार रुपए क्यों लेते हैं? ये बहुत बड़ा मुद्दा है साथियों, अगर इस पर विचार किया जाए कि राजधानी के अंदर ये चीजें होती हैं। लेकिन मैं जो Physical education teachers हैं, जो ये साथी हैं, इनको मैं दिल से धन्यवाद करता हूं कि इन्होंने अपनी लड़ाई आगे लड़ी और अंत में इनकी जीत हुई। और छोटी सी लाइन मैं बोलना चाहता हूं कि अगर आप सच के साथ हैं तो जीतने तक हार नहीं माननी चाहिए। तो ये बहुत अच्छी बात है कि इन साथियों ने जीतने तक हार नहीं मानी और इनका जो मामला था काफी टाइम पहले चला हुआ था। और एक बात और बताना चाहता हूं कि Result आने के बाद Result में बदलाव किया गया, तो इससे सभी साथी, जहां मैं कहना चाह रहा हूं वो समझ सकते हैं अगर आपके साथ गलत हुआ तो। मैं जो कहना चाहता हूं, जो मैसेज देना चाहता हूं, तो आप समझ सकते हैं बिल्कुल मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि अगर आपके किसी के भी साथ गलत हुआ है जेन्युइन तरीके से, तो आप अपनी लड़ाई लड़ते रहें, क्योंकि अगर गलत है तो आप गलत सहन ना करें, क्योंकि ये तो साफ तौर पे क्लियर है बिल्कुल कि Dsssb के अंदर गलत तो होता है, चाहे वो रिपीटेड क्वेश्चन के मामले में हो, चाहे जो अभी Physical education teacher है इनके साथ हुआ, और Mcd prt में भी ये चीजें हुई हैं, ये आपको भी पता होगा। तो सभी जगह ये चीजें होती हैं। तो साथियों बहुत अच्छी बात है, इन साथियों ने अपनी लड़ाई लड़ी और अंत में इनकी विजय हुई। और इसके बाद एक और अपडेट अपडेट देना चाहूंगा मैं आपको। दिल्ली के अंदर, डीयू के अंदर जो दाखिला प्रक्रिया है वो मई के फर्स्ट वीक में स्टार्ट होने वाली है लगभग, अभी जो अपडेट मिल रही है। तो जो साथी डीयू के अंदर एडमिशन लेना चाहते हैं तो मई स्टार्टिंग के लगभग जो एडमिशन प्रक्रिया है वो स्टार्ट होने वाली है। तो साथियों गुड बाय, टेक केयर, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें और लाइक करे बिना नहीं जाएंगे आप लोग, तो please like this video. Thank you.